कि न्या चेप्टर इको सिस्टम तो या 3 वेटेज इस चार कुष्टन नहीं आएंगे चार ज़्यादा हो जाएंगे अधिकतम दो या तिक सभी के इंट्रोडक्शन में क्यों यहीं एक चेप्टर है जिसके इंट्रोडक्शन से क्वेश्चन हो सकता आही जाए वैसे आता तो नहीं है यहां जो पॉर्शन यह लिखा है यहां सवाल आ सकता है अन एकोसिस्टम कैन बी युलाइजड ऐजे फंक्शनल यूनिट आफ नेचर यह अभी तक कभी सवाल आया नहीं है पुश्चन पूछ लेगा फंक्शनल यूनिट आफ नेचर तो आइंसर आप देंगे क्या एकोसिस्टम और एकोसिस्टम क्या है जहां लिविंग आर्गेनि इस इस सिस्टम चुकि बहुत ज़दा बिग होता है तो एक बार में स्टी करना मुश्किल होता है इस नाते क्या किया गया है कि टोटल जो बायस्फेर है या जो गलोबल एकोसिस्टम है उसको दो बेसिक कटेगरी में बांट दिया गया है एक बेसिक कटेगरी कौन सी है टेरेस्ट्रीयल एकोसिस्टम और एक है एक क्वैटिक एकोसिस्टम यह टिक कर लिजे फारेष्ट कामा ग्रासलाइन कामा डिजर्ट यह किसके एक्जाम्पिल है टेरेस्ट्रीयल के हैं जबकि पॉंड काम मेटा बाचीत नहीं हो बोलना यहीं क्या है तो कहो कि मैन मेड एको सिस्टम तो यहां से कुछ सवाल आ सकते हैं इंट्रोडक्शन से यही एक ऐसा चैप्टर है जिसके इंट्रोडक्शन से कुछ न कुछ एक्जाम में आ सकता है प्रिकल्स इंप्रोडक्शन से होगे फिर एनरजी का ट्रांसफर होगा और ट्रांसफर किसे इसे तरह होगा एक किसी भी एको सिस्टम में तीन बेसिक चीजे हैं पहला इंपुत होगा दूसरा आउटपुट होगा और बीच में इनपुट और आऊटपुट पुट के बीच में ट्रांसफर होगा जो एनर्जी का ट्रांसफर कर रहा होगा ताकि इसमें कुछ खास बात नहीं है एको सिस्टम का स्ट्रक्चर और एको सिस्टम का फंक्शन यहां से कुश्चन आपको बिलेंगे अक्सर एक्जाम में कुछ नो कुछ आही रहा है इन अर्लियर क्लासेज अभी अंडरलाइन नहीं करेंगे यूव लूग अप्रियस प्रांसफर क्वार्म अप्रियोटीक अट आप ताकि इस अदर आपको बिलेंगे see how flow of energy takes place and these components तो यहाँ से यहाँ तक वैसे तो कोई सवाल नहीं है इंट्रेक्शन आफ बायोटिक आइंड क्या एबायोटिक कम्पोनेंट तो जब कभी बायोटिक का एबायोटिक कम्पोनेंट से क्या होता है इंट्रेक्शन होता है तो उसी का रेजल्ट है क्या फिजिकल स्ट्रक्चर आफ क्या इकोसिस्टम तो कुश्चन पूछेगा इकोसिस्टम का फिजिकल स्ट्रक्चर कहां से आता है तो कहोगे इंट्रेक्शन आफ बायोटिक एबायोटिक आइडेंटिफिकेशन एंड इनिवरेशन पता करो कि कौन से प्लांट और एनिमल इस्फिसीज आप एन एको सिस्टम क्यों क्या इस्फिसीज कमपोजीशन प्रिकल डिस्ट्रिब्यूसन आफ डिफरेंट इस्पसीज अकुपाइंग डिफरेंट लेविल इसको कहते क्या है इस्ट्रेटिफिकेशन, वर्टिकल डिस्ट्रिब्यूसन आफ इस्पसीज इन एको सिस्टम, किसी इको सिस्टम में इस्पसीज का जो वर्टिकल डिस्ट्रिब्यूसन होता है, उसी को कहते क्या है, इस्ट्रेटिफिकेशन और इसका एक्जामपिल भी दिया है, क्या, कि अग और उसके बाद क्या मिलेंगे grasses at the bottom तो किसी भी ecosystem में जितनी species पाई जाएंगी उनका जो vertical distribution है वो कहा क्या जाता है stratification और ये सवाल एक्जाम में आन सकता है forest ecosystem का अगर stratification आप से पूछा जाए तो कहोगे top पर कौन है बीच में कौन है और बाटम में कौन है question as such exam में आया है function as a unit unit आफ ecosystem के farm में क्या होगा तो कहोगे चार है एक तो productivity होगी दूसरा decomposition productivity का मतलब होगया input और decomposition का मतलब होगया output energy flow और nutrient cycle दोनों होगे क्या transfer तीन ही तो में घटना होनी है input होना है output होना है transfer होना है इन किसके दारा productivity से output किसके दारा decomposition से और नीचे के दो किसके लिए लिए लिखे है question पूछे का निम्रकी में से कौन ecosystem की unit है तो यह सब किसब क्या है unit है यह unit है आया हुआ सवाल है कौन unit नहीं है तो इन तीन चार को छोड़ के जो है सब unit नहीं इसे उस question में यह option दिया था क्या statification unit है तो कोगे नहीं statification unit नहीं है किसी भी ecosystem में चाहे वो हम लोग aquatic ecosystem देखें चाहे terrestrial हो चाहे क्या हो कोई भी ecosystem हो किसी भी ecosystem में तीन चीजे जरूर होंगी हमारे पास कोई न कोई producer होगा कोई न कोई decomposer होगा और कोई न कोई होगा जो energy को transfer कर रहा होगा और energy को transfer करने वाले consumer होते हैं जैसे sunlight से energy trap हुई plant में तो plant होगे producer फिर plant को insect ने खाया insect को frog ने खाया और frog को bird ने खाया या snake ने खा लिया तो मान लेते सबसे आखरी में जो है कि सब लोग डिकंपोज होंगे जब डिकंपोज होंगे तो energy फिर से रिलीज हो जाएगी तो किसी भी ecosystem में तीन लोग जरूर होंगे producer जरूर होगा डिकंपोजर जरूर होगा और producer और डिकंपोजर के बीच energy का transfer करने के लिए कोई न कोई क्या होंगे consumer होंगे ठीक है वह हमको यहां देखने को मिलेगा किसी भी ecosystem में लिए और या ड़ायटिक खानी कोईघी ten forthey हो जोकी एठर ऑफ में तो में चैट चैट वरफ थो थो इंद आईगा ससफ किसमरे के लिए हम कसी कыт हो तो सब यहां लिएक्जांबिल रहे हैं इसमाल पॉंड आजे एक्जाम्पिल ये क्या है तो कहोगे सेल्फ सस्टेनेबिल यूनिट है ये सिंपल एक्जाम्पिल है लेकिन ये एक्स्प्लेन कर देगा किसको कांप्लेक्स इस्ट्रेक्शन को पांड होता क्या है एक सैलो वाटर बाड़ी अभी तक कुछ नहीं पूछ लिखा गया है इन वीच आट दरु मेंसन dato बेसिक कंपोणेंट चार बेसिक कंपोनेट यह जो लिखेंब 4 basic component आफ एको सिस्टम होंगे बायो्टीक कंपोनेट के बारे में झाह तो येवार टीक के नाम पर वार्टर मिलेगा तरहा है가는 पूटिं दा टायाइवर and other climatic condition होंगी जो regulate करती होंगी क्या rate of function of entire pond तो यहां से यहां तक पढ़ने के बाद क्यों एक ही सवाल मिला है सवाल वो यह है कि जो ए बायोटिक component है वो कौन से हैं तो दो मिल गए अब इसके बाद आता है बायोटिक और बायोटिक में कौन आएंगे आटो ट्राफिक कंपोनेंट और आटो ट्राफिक कंपोनेंट में कौन आएंगे फाइटो प्लैंकटान और कौन आएंगे कुछ हलगी और क्या आएंगे floating submerged and marginal plant consumer की अगर हम बात करेंगे देगे producer होगा फिर consumer होगा फिर decomposer होगा consumer की बात करेंगे तो कौन आएंगे जू प्लैंकटान आएंगे और कौन free swimming and bottom dwelling क्या animals आएंगे और फिर आखरी में क्या मिलेंगे decomposer और उनके नाम पर पंजाई मिलेंगे बैक्टिरिया मिलेंगे और flagellate abundant होगे कहां तो कहोगे bottom पर this system यह जो system है this system perform all the function all the function of an any ecosystem and biosphere as a whole इसमें होता क्या है conversion होता है inorganic का किसमे organic matter with the help of radiant energy यह काम कौन करेगा आर्टो ट्राफ फिर consumption होगा आर्टो ट्राफ का किसके दोरा हेट्रो ट्राफ फिर क्या होगा decomposition होगा और आखरी में इसका dead matter और आन्तता रिलीज हो जाएगा फिर से किसके लिए आर्टो ट्राफ ऐसे ही repeat होते रहेंगे event यह point टिक कर लो there is आफ एनर्जी टूर दा हाईयर ट्राफिक लेविल ठीक है अन्तता हीट के फाम में क्या हो जाएगे लास question question स्रीप बता दीजे पहला सवाल aquatic ecosystem को समझने के लिए किसका आउम पिल लिया गया ऐँगा दोसरा फ़ोश में धाउट ट्राफिक क्या प्रोडूसर कोन है रिखो additive यह और यह दिया हुआ है और कंज्यूमर में यह दिया है यह दिया है यह दिया है और टिकंपोजर में यह दिया है यह दिया है यह दिया यह दिया बस तीन क्वेश्चन यह दखना है प्रोड्यूसर कौन है कंज्यूमर कौन है और टिकंपोजर कौन है कांस्टंट इन्पूट आप सोलर एनर्जी प्रोडक्टिविटि इंपॉर्टेंट है इधर कोस्टन देखने को मिल रहा है net primary प्रिडक्ति या ग्रास प्रएम प्रोडक्ति इन सबसे कोस्टन हैं में आ रहा है घिद्क तीन पूच्छन है आप समझ लीजिए प्रोडक्टिविटी का मतलब है बनाना किसी पर्टिकुलर एको सिस्टम के जो कमपोनेंट है अगर वो कुछ बना रहे है तो उसको हम प्रोडक्शन कहेंगे तेक आप देखें बनाएंगे कैसे तो एक बनाने का तरीका यह है कि भई फोटो सिंथिस कर लो और उससे प्रोडक्शन बनाओ देखाऊन करेगा यह तो सिर्फ ग्रीन प्लांट करेंगे तो जो आटो ट्राफ फोटो सिंथिस के द्वारा जो कुछ भी बनाते हैं उसको हम कहते हैं प्राइमरी प्रोड़क्टिविटी सुन लो लिखे से याद नहीं होगा मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ प्रोड़क्टिविटी का मतलब है नया आर्गैनिक मेटर बनाना अब नया आर्गैनिक मेटर अगर फोटो सिंथिस से बना रहे हो तो यह कौन करेगा यह ग्रीन प्लांट करेंगा इसी को कहते हैं प्राइमरी प्रोड़क्टिविटी बा रहे हैं तो उसी को कहते हैं secondary productivity तो primary और secondary का अंतर समझ लिजे photosynthesis से बनाओ तो primary और consumer बनाए तो secondary जो primary productivity होती वो भी दो परकार की होती है grass और net grass समझ लिजे photosynthesis से जो total बनता है photosynthesis से जो total बनता है उसको क्या कहते है ग्रास primary productivity लेकिन photosynthesis से जो भी total बनेगा उसमें से जो green plant होंगे वो कुछ न कुछ अपने energy में यूज करेंगे तो जो अपनी energy का मतब respiration में जो यूज हो जाए उसके बाद जो बचेगी वही तो net primary productivity होगी कहने का मतब यह है कि जो grass primary productivity है ग्रास primary productivity जो है इसमें से respiratory loss क्या कर दो हटा दो जो बचेगा वही क्या होगा net primary productivity केवल पांच question है बस छठा सवाल नहीं है क्या productivity क्या है बनाना है primary क्या है photosynthesis secondary क्या है consumer जो photosynthesis total बने वह ग्रास और respiratory लास के बाद जो बच जाए वह नेट तो बताओ consumer को मिलेगी कौन से net primary productivity ही तो available होगी किसके लिए consumer यही पांच question 6 है जो आपको याद रखते हैं constant input of solar energy is the basic requirement of an ecosystem to function and sustain primary production is defined as क्या amount of biomass या organic material produce per unit area over a time period by क्या photosynthesis photosynthesis से जो बनेगा उसको हम लोग क्या कहेंगे उसको कहेंगे primary productivity इसको हम किस farm में express कर सकते हैं अभी तक कभी आया नहीं है तो कहोगे weight के farm में या इसको किस farm में energy के farm में rate of biomass production को ही कहते क्या है productivity कहते हैं इसको express करने के unit है क्या gram per meter square per year gram per meter square per year या kilo calorie per meter square per year it can be divided into क्या या तो grass primary productivity या तो net grass क्या है तो इतको लिखा है rate of production of organic material during photosynthesis इसमें से बहुत सारा amount utilize कर लेते हैं कौन plant किसमें use कर लेते हैं respiration तो grass primary productivity में से क्या घटा दो respiratory last हटा दो तो क्या मिलेगा net primary productivity net primary productivity ही वो है जो available है किसके लिए consumer के लिए या heterotraft के लिए secondary productivity क्या है तो कहोगे यह नया organic material है बस बनाया किसने है किसने बनाया है consumer ने primary productivity depend on primary productivity depend on the plant species inhibiting क्या particular area it also depend on various environmental factors जैसे nutrient के availability जैसे photosynthesize capacity therefore it varies in different type of eco system यह रटना है annual net primary productivity of whole biosphere कितना है 170 billion ton लेकिन कह रहा है कि 70% area किसके पास है ocean के पास है लेकिन productivity कितनी है केवल 55 तो 170 में से 55 घटा दो तो 170 में से अगर 55 घटाएंगे तो बचेगा कितना कितना बचेगा कितना एक सो आज बचेगा 115 नहीं बचेगा अब देखो कैसे हिसाब से घटा बढ़ा रहे हो यह 115 किलो बचा अब ध्यान सुनना ocean हमारे अर्थ के कितने हिस्से पर है लेकिन प्रोड़क्टिविटी केवल कितनी है तो बताओ कम है कि ज्यादा है तो 30 परसेंट एरिया पर कौन है लेंड लेंड है क्या 30% लेकिन productivity देखो कितनी है तो जो कम area में है उसकी productivity ज़्यादा और ज़्यादा area में उसकी productivity कम पूछ रहा क्यों तो क्यों तो ocean में गहरे में जतना नीचे जाओगे उतना light available नहीं होगी तो terrestrial area में light की availability ज़्यादा होगी ocean में depth में light की availability कम होगी इसी नाते ocean की productivity तेरेश्टियल एकोसिस्टम से क्या होगी कम हो यह वह हैडिंग है जो यह कोस्चन देके जाएगे टीकम पोजीशन पेपर उठाके देखें इस साल तो दो सवाल आये हैं टीकम पोजीशन से और वी में हैव हैड अर्ठ हम आपने अर्थवर्म आपने खोर्फशन अगे लिखा है जो क्या यह प्रेकड्व डाउन कर देते किसका complex organic matter और साथ में मदद करते क्या loosening of soil जो decomposers होते हैं वो भी तोड़ देते हैं organic material को किसमे inorganic जैसे carbon dioxide water या nutrient और इसी process को कहते क्या है decomposition जो dead plant remains होते हैं जो dead plant remains होते हैं या dead remains of animals होते हैं साथ में fecal matter को भी ले सकते इस सब को क्या कहते हैं यह अच्छा सवाल है dead tree test क्या है dead tree test क्या है तो कहोगे dead plant remain या dead animal remain या fecal matter भी मान सकते हो कि या dead tree test है dead tree test ही क्या है raw material of decomposition important step in the process सब decomposition आर्टिक कर लो fragmentation, leaching, catabolism, hemification and mineralization एक एक करके इस पर पढ़ना है dead tree war कौन होते हैं तो कहोगे वो होते हैं जो तोड़ देते हैं किसको dead tree test को किसमें छोटे particle में और इसी का example कौन है तो वास्तों एक्जामपिल यहां लिखा होना चाहिए dead tree war क्या होते हैं वो जो dead tree test को तोड़ देते हैं किसमें तो कैसे तोड़ देंगे तो dead tree test को खाना पड़ेगा तो जो dead tree test को खाते हैं उनका नाम dead tree war होता है और इसी total fall की process का नाम इसी fatal fall की process का नाम fragmentation प्र अगली process का उन सी आती है लीचिंग टिक कर लो बहुत important इस दवरान water soluble inorganic nutrient कहां चले जाते हैं soil hydrogen और फिर क्या हो जाते हैं precipitate हो जाते हैं और precipitate हो जाने के नाते unavailable हो जाते हैं तो unavailable किस condition के नाते हुए leaching फिर आया तीसरा catabolism जब bacteria और fungi के enzyme तोड़ने लगें इसको इसको detritus इधर देखो मान लेते इतना बड़ा piece है detritus का इसको तोड़ के छोटे-छोटे piece में कर दिया गया चोड़ लेकिन अभी भी है तो यह detritus ही ना बस क्यों तोड़ के छोटे-छोटे piece में किया गया है तोड़ने को क्या कहते हो fragmentation लेकिन अगर इनको तोड़ो किसे enzyme से तभी इस process का नाम क्या है catabolism तो फिर क्या निकलेंगे simple inorganic substance process का नाम तो तीनों में आपको अंतर clear होना चाहिए fragmentation क्या है लीचिंग क्या है और catabolism क्या है तो चोटे-छोटे पार्ट में तोड़ दो और catabolism क्या है कि सालमोली इनारगेनिक कहां चले जाए डीप इनस्वाइल चले जाए और अब लेबल हो जाए और catabolism क्या है जब detritus को enzyme के द्वारा तोड़ा जाए तो उसका नाम catabolism और तो क्या बनेंगे इनारगेनिक करा इट इपार्टेंट टू नोट एट ऊपर के जतने step है मतलब decomposition और बाकी सब यह सब क्या होते हैं एक साथ होते हैं साइमल इनसली अगला step कौन सा है हेमिफीकेशन है मिनरेल आजेशन ये कब होते हैं डिवरिंडी कंपोजिशन इन दा स्वायल इस में हुमिफीकेशन का मतलब स्मझ रो धान से सुने हुमिफीकेशन सबद का सीधा मतलब है क्या बनाना हुमिफिकेशन का मतलब है एकुमूलेशन आफ हुमस अब हुमस क्या है तो वो अंडरलाइन कर लो डार्क गदर इमारफस सबस्टेंस सीधी सी बात अगर हुमस एकुमूलेट हो रहा है तो प्रोसेस का नाम हुमिफिकेशन हुमस बहुत इंपोर्टेंट इस पर कोश्चन आएंगे एक्जाम में यह हाईली रजिस्टेंट होता है इसी नाते अंडर गोज क्या बहुत स्लो रेट यह कोलाइडल नेचर का होता है यह सर्व करता है आए जे रिजर वायर आफ न्यूट्रियंट तो इतने कोश्चन हीमस के हैं हीमस क्या है तो कहोगे जो हीमिफिकेशन से बनता है यहमस क्या है जो हीमिफिकेशन से बनता है कैसा होता है डार कलर एमारफ होता है कैसा होता है highly resistant decomposition कहता है very slow होता है किस रेचर का कोलाइड तो क्या काम आता है रिजर वायर यह सब क्वेश्चन है किसके हुमस के हुमस की कैसे ह्मस को फिर तोला जाता है किसके लाई माईग्रोब और और रिलीज करते हैं क्या इन इन अर्गनिंग न्योट्रियेंट balance का नाम है जितना इंपॉर्टेंट यह सब है उतना ही इंपॉर्टेंट ये पेडाग्राफ है यह पेाराग्राफ भी Esse क्यों इस paragraph में ये बताया जा रहा है कि जो decomposition की process है वो कौन तय करेगा decomposition तेज होगा कि decomposition slow होगा कोई नो कोई तो तय करता होगा तो वो यहां factors लिखे हैं तो बहुत important है पहिंद की line टिक कर लो decomposition क्या है oxygen requiring process है the rate of decomposition is controlled by किसके द्वारा chemical composition of detritus और क्या climatic जैसे particular climatic condition में decomposition slow हो जाएगा अगर detritus में क्या होगा rich in lignin and chitin लेकिन decomposition fast हो जाएगा अगर rich in nitrogen and water तो बहुत important line लिखिए नीट में आने वाली line है इसी तरीके से लिखा है temperature और soil moisture यह भी most important क्या है factor जो regulate करेंगे किसको decomposition क्यों क्यों क्योंकि यह प्रभावित करेंगे दोनों चीजे temperature और soil moisture प्रभावित करेंगे किसको activity of sun जैसे अगर warm और moist environment है तो यह क्या करेगा फेवर करेगा decomposition को लेकिन अगर कहीं क्या हो जाए low temperature और क्या हो जाए आयन aerobiasis तो फिर यह क्या करेगा inhibit करेगा किसको decomposition तो फिर क्या बढ़ जाएंगे organic materials बहुत important paragraph है energy flow except for except for the deep sea hydrothermal ecosystem underline कर लो इसको deep sea hydrothermal ecosystem में जो energy का sun is the only source of energy तो यहां source of energy क्या होगा यहां source of energy क्या होगा तो यहां source of energy chemical reaction होंगे यहां chemo traffic होंगे यह सब auto traffic होंगे यह सब क्या होंगे chemo traffic होंगे तो यहां source of energy क्या होंगे chemical reaction होंगे जितनी solar radiation आती है लिखा है less than 50% 50% से भी कम क्या होती है photosynthetic active radiation we know that plant and photosynthetic bacteria fix करते हैं sun की radiant energy को उसे बनाते क्या है food from the simple organic material यह point टिक करो plant capture only कितना 2 से 10% of the par total का 50% तो पहले par है मान लेते 10 किलो कैलोरी energy sunlight के पास है उसका 50% ही केवल par तो 5 हो जाएगा और उसका केवल 2 से 10% तक क्या हो सकता है 2 से 10% par कि यूज होगा किसमे photosynthesement it is very important to know that how solar energy capture by plant flow through different in an ecosystem सभी organism dependent होते हैं अपने खाने के लिए किस पर producer या तो सीधे सीधे पौधे को खा जाएंगे ना तो जिसने पौधे को खाया होगा उसको खा जाएंगे indirectly so you find ये पौइंटिकलो इंपोर्टेंट है unidirectional flow of energy from sun to क्या producer then क्या consumer क्या ये thermodilumics के ला का पालन करते हैं तो हाँ कौण सा ला फर्स्ट की सेकेंड तो क्यों के दोनो फर्स्ट ला भी पालन है और सेकेंड ला भी green plant in the ecosystem are called क्या तो answer देंगे producer in terrestrial ecosystem बताओ producer कौन होंगे herbaceous and क्या woody plant लेकिन किसी aquatic ecosystem में बताओ कौन होंगे तो answer क्या देंगे phytoplankton algae और क्या कुछ higher plant भी हो सकते हैं you have read about the food chain अपने आप क्यों लिख देते हैं आप लोग पढ़ चुके हैं किसके बारे में food chain और food web इतना जन्तों कितना पढ़ चुके हो केवल नाम लिये एक सब्द यहां लिख दिये बस केवल यहां एक सब्द लिखाए बस ये दिखू food chain और food अपने पढ़ चुके हो इतने से इन्होंने मान लिया कि आप पढ़ चुके हो you have read about the food chain and food web that exist in the kya nature टिक कर लो starting from the plant food chain यह food web formed such that जो अनिमल फीड करेगा किस पर प्लांत पर या किस पर किसी अनिमल पर किसके लिए food के लिए तो chain या web is farmed because of kya interdependency तो कि एक दूसरे पर dependent है इसी नाते food chain बनती है क्यों क्यों क्योंकि no energy that is trapped in an organism remain forever permanent नहीं रहेगी जैसे मान लेते कि उसी पौधे ने energy trap की तो या तो उसको कोई खा ले तो energy किसी दूसरे के पास चली जाएगी और नहीं तो जब यह मरेंगे तो सारी energy क्या हो जाएगी release हो जाएगी कहने का मतलब permanent अपने पास रख नहीं सकते हैं energy trap by producer सर या तो कहां पास हो जाए कहां पास हो जाए consumer या तो फिर या तो फिर आरगेनिंड की जब death होगी तब energy release हो जाएगी death of आरगेनिंड जो मौत है वो वास्तों में क्या है क्या है शुरुवात है अंत नहीं है मौत क्या है शुरुवात है death is the beginning death is the end तो लोग जैसा समझते हैं कि मौत अंत है मौत अंत नहीं है मौत क्या है शुरुवात है किसकी किसकी डेटेटेटस food chain कांसेट के लिए तो डेटेटर्स फूड चेन की सुरुवात कब से होती है बर्थ से है ठेथ से होती है वाँ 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 अब आज समय आया सभी एनीमल डिपेंड है किस पर प्लांट पर चाहे कैसे या फारदेयर इसना ते इन सब को क्या कहते हो कंज्यूमर कहते हैं और यह सब के सब क्या होते हैं इफ दे फीड आन प्रोड्यूसर सीधे प्लांट को खा ले तो नाम क्या होगा primary consumer and if animal eat other animal that eat क्या plant तो इनको क्या कहोगे secondary consumer फिर से सुन लेते हैं plant क्या है producer जो plant को खाएं वो क्या है consumer जो सीधे plant को खाएं वो primary consumer और plant के खाने वाले animal को खा जाएं secondary consumer likewise you could have a tertiary consumer to हां मिल सकता है obviously primary consumer कौन होते हैं herby vorus होते हैं और common herby vorus कौन से हैं insect है bird है mammal किस ecosystem है लेकिन लेकिन अगर question पूछेगा aquatic ecosystem में herby vorus कौन है aquatic ecosystem में herby vorus या primary consumer कौन है molusk है consumer जो फीड करता हो किनको किनको herby vor उनको कहो किया carnivore या इनको कह सकते हैं primary carnivore ये वास्तों में स्वयम क्या होते हैं तो चाहे कहो secondary consumer और चाहे कहो primary carnivore dependent on primary carnivore जो primary carnivore को खा जाएं जो primary carnivore को खा जाएं वो secondary carnivore सिंपल ग्रेजिंग food chain दी है क्या ग्रास है इसको गोट ने खाया और गोट को मैं ने खाया इसमें ग्रास क्या है प्रोड्यूसर है गोट क्या है primary consumer मैं क्या है secondary consumer है या या primary carnivore है डेथ से क्या शुरू होगी क्यों से यह लिखा है डेथ से डेट्रीटस food chain शुरू होती है डेथ इस दा बेगनिंग आफ डेट्रीटस food chain तो चाहे प्रोड्यूसर मरे चाहे प्राइमरी कंज्यूमर मरे चाहे से केट्री कंज्यूमर मरे चाहे टर्सरी कंज्यूमर जैसे ही किसी की डेथ होगी जैसे ही किसी की डेथ होगी, वैसे क्या शुरू हो जाएगा तो क्या शुरू हो जाएगा, आइसर देंके, डेटेटस फूड चेन बिगिन्स विद डेड आर्गनिक मेटर ये किस चीज की बनी होती है, डेकंपोजर, जो सोयम क्या होते है हेटरो ट्राफिक, मेनली, फंजाई और बैक्टिरिया, क्योंकि अपनी इनर्जी की डिमांड और न्यूट्रियन की जो रिक्वार्मेंट है, वो क्या तोड के डेड आर्गनिक मेटरियल या डेट्रेटस, इन सब को कहते क्या है, सैप्रो ट्राफ डिकंपोजर सिक्रीट करते हैं किसको, डाइजेस्टिव एंजाईम, डेट ब्रेकेंड डाउन क्या, डेड आएंड, वेस्ट मेटीरियल, इन्टु क्या, सिंपल इनर्गनिक, जो एवजार हो जाते हैं, किसी एक एक्क्वेटिक एकोसिस्टम में, ध्यान से, बहुत बढ़ पूड चेन काउन से हैं, तो देखो लिखा है, किसी एक एक्क्वेटिक एकोसिस्टम में, मेजर कंडियूट आफ एनर्जी फ्लो, कौन करता है, कौन करता है, जबकि ट्रेस्टियल एकोसिस्टम में, मेजर कंडियूट आफ एनर्जी कौन करता होगा, यह याद रखेगा, यह important है, जबकि terrestrial ecosystem में ज्यादा तर energy का जो flow है, वो किसमे होता है, दैन दा GFC, तो यह बहुत important सवाल हो गया, ध्यान से सुने, major conduit of energy, GFC किस ecosystem में, और major conduit of energy is GFC, किसमें, terrestrial, detritus food chain, कहीं कहीं जुड़ी होती है, किस से grazing food chain, कासकर जब कोई animal, omnivorous होता है, जैसे लिखा है, some organic map, detritus food chain, यह ब्रे हो जाते किसके grazing food chain, in a natural ecosystem, जैसे की काक्रोच, जैसे की crow, तो काक्रोच और crow, decomposer में आते हैं, यह detritu virus होता है, अगर यह detritu virus है, इसका मतलब यह detritus food chain का पार्ट है, लेकिन कोई काक्रोच को मार के खा जाए, तो फिर किसमें चला गया हो तो, grazing food में चला गया है न, तो जो लोग ओमनी वोरस होते हैं, जैसे नेट्रल इंट्रेक्शन होता है, फूड चेन का, तो बनता क्या है, फूड वेप बनता है, यह भी बहुत बढ़ी हाई important paragraph है, आर्गेनिज्म अकुपाई एक प्लेस, आर्गेनिज्म का एक निश्चित अस्थान है, इन नेचुरल सराउंडिंग आरे कम्यूनिटी, according to their feeding relationship, हिंदी में सुने, किसी एक कम्यूनिटी में, feeding relationship के हिसाब से, आर्गेनिज्म का एक निश्चित अस्थान है, निश्चित अस्थान होने का मतलब ये है, कि कौन पहले खाएगा और कौन बाद में भाएगा, किसके पास एनर्जी पहले जाएगी और किसके पास एनर्जी बाद में जाएगी, तो देखो, based on source of their nutrition, आर क्या, food, organism, occupy a specific place, यहां भी देखो, place लिखा है, place सब्द आएगा, तो इस्टेटिफिकेशन मत लगाईएगा, place सब्द आएगा, तो क्या लगाईएगा, traffic label, इसमें पहला traffic label कौन होगा, हर्भी वोरस से आगे traffic label बनते जाएगे, डाइग्राम देखो, इस इस clear हो जाएगे, यह बहुत important है, जो producer है, वो first traffic label है, जो primary consumer वो, जो secondary consumer और जो tertiary consumer वो, fourth traffic label, एक और खास बात देखो, जो first traffic label है, वो क्या होते हैं, plant, जो second traffic label वो, हर्भी वोर, third traffic label वो, कार्णी वोर, और जो fourth traffic label वो, टाप, और example भी important है, जैसे, अगर हम कहें, aquatic ecosystem है, तो aquatic ecosystem में जो phytoplankton है, वो क्या है, first traffic label पर है, जबकि इसी में जो ju plankton है, वो, और इसी में जो phytoplankton है, वो third traffic label पर है, और आगे दिये नहीं aquatic, बज़े काई दोनों aquatic में रहते हैं, aquatic के हैं, आप terrestrial में आजाओ, terrestrial ecosystem में, first traffic label पर कौन मिलेंगे, second traffic label पर, और third traffic label पर, और fourth traffic label पर, तो ऐसे question देगा, चार नाम देदेगा, बुचेगा aquatic ecosystem में, इनके traffic label बताओ, तो aquatic ecosystem में, first पर काउन है, देख लो, grass है, वाँ भाई वाँ, aquatic ecosystem में, first पर काउन है, और second पर, और third पर, फिस है, बस, अब fifth seating आके जो होगी, जो फिस को खा लेंगे, वो क्या हो जाएंगे, fourth traffic label, और किसी terrestrial ecosystem में, first पर, और second पर, third पर, third पर, बढ़ नहीं है, बढ़ भी तो होगी, और fourth पर, आईसे कोई chain देगी, कोई भी chain दिया होगा exam में, और आप से पूछ लेगा, इनके traffic label बताओ, तो अराम से बताएंगे, जो producer होगा, वो first, जो primary consumer वो second, consumer primary है, traffic label, second है, consumer tertiary है, consumer secondary है, traffic label, consumer tertiary, traffic label, फोड़, traffic label एक जादा होता है, the important point to note is that amount of energy, यह भी important है, क्यारा खुदे important है, जब कह रहा important तभी नहीं मान रहे हो, यह important है, क्या, कि amount of energy, घटेगी, कहाँ, at successive traffic label, when any organism dies, it is converted to क्या, dead treatise या, dead biomass, यही energy source का काम करता किसके लिए, decomposer, organism as eat traffic label, किसी भी traffic label का जो organism है, वो depend करता है, energy के लिए किस पर, तो नीचे वालों को आप हलके में समझो, हमेशा ऊंचे वाला किस पर depend है, नीचे वाले पर depend है, ठीक है, जब लगता क्या है, क्यों उंचे वाले ज़्यादा लोग हैं या, जब कि ऐसा है नहीं, जो भी उनचे है, वो किस पर depend है नीचे वाले पर नीचे वाले खाना पीना देना बंद कर दें उपर वाले खतम हो जाएंगे सभी आरगेनिजम किसी भी traffic label पर है वो अपनी energy के लिए किस पर depend है किस पर depend है lower traffic label Each traffic label का एक certain mass इस chapter के तीन hit question है एक standing crop है एक traffic label है और एक statification है Certain mass of living material at a particular time is called क्या Standing crop Standing crop is measured as a mass of living organism या biomass या number in a unit area Biomass of species expressed in term of या तो fresh या तो dry weight Measurement of biomass in dry weight is more accurate So dry weight विल्कुल सही होता है क्योंकि जो fresh weight होता है उसमें बहुत सारा water होता है वह मालेते कोई पौधा ले लीजिए उसका वजन कर लीजिए वो उसका क्या है fresh weight है लेकिन क्या वो Biomass है उसका उसमें से बहुत सारा पानी तो क्या पाउधे ने पानी बनाया है पानी तो बनाया नहीं है यह काम कर उसको सुखा दीजिए और सुखाने के बाद जो वजन होगा वो उसका असली Biomass होगा तो dry weight ही क्या है Dry weight ही क्या है more accurate है यह बहुत बढ़ी हा लाइन लिखिए यह नंबर आफ ट्राफिक लेबिल इन ग्रीडिंग फूड चेन या आगे यह क्या लिखा है सीमित होती है क्यों तो क्यों यह देखो लिखा है ट्रांसफर आफ एनरजी फालोज क्योंकि केवल और केवल 10% एनरजी ही ट्रांसफर होती है कहां इस ट्राफिक लेबिल फ्राम लोवर हाइयर को कितना जाएगी केवल 10% ही जाएगी तो देखो अभी मान लेते हैं 100 है फिर किसकी गई 10 फिर 1 फिर 0.1 और फिर 0.1 अब इतनी कम एनरजी बची है कि इसका 10% और बहुत कम हो जाएगा तो ध्यान से सुनिएगा ट्राफिक लेबिल 1, 2, 3, 4 तक तो समझ में आता है ट्राफिक लेबिल 10 नहीं सुना होगा क्यों जब ट्राफिक लेबिल 10 कहेंगे तो बहुत एनरजी कम हो जाएगी आगे ट्रांसफर करने के लिए बहुत कम बचेगी तो फिर से पढ़ते हैं नंबराफ ट्राफिक लेबिल क्या है रिस्टिक्टेड है इनकी सीमा या तो तीन या तो चार क्यों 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 इनर्जी का ट्रांसफर इसको फालो करता है और यह कहता क्या हैblade 10% एनर्जी जायेगी कहां इस ट्राफिक लेबल कहां से लोवर इन नेचर इट इस पास्बिल तो हैब सो मेनी लेबल जैसे प्रोड्यूसर हर्भी वोरस प्राइमरी करनिवोरस सेकेंडरी करनिवोरस इन क्रेजिंग फूट चेंग डाइग्राम देखें क्या लिखा है तो किसी पर्टिकुलर प्लांट के पास जो एनर्जी आएगी कहां से सन से इस दवरान हीट के फार्म में बहुत सारी एनर्जी रिण हो जाएगी और ये 10% एनर्जी किसको ट्रांसफर कर देगा तो ये 10% एनर्जी किसी इनसेट को ट्रांसफर करेगा इनसेट के पास जो एनर्जी होगी उसमें से बहुत सारी हीट के फार्म में निकल जाएगी केवल 10% किसको मिलेगी बर्ड और बर्ड के पास जो एनर्जी होगी उसका 10% ही केवल किसको मिलेगी Eagle yeah or higher bird को जब ये मरेंगे ये मरेंगे, ये मरेंगे और ये मरेंगे तो सब की energy किसके पास जाएगे, टेट्री war के पास और सब अन्तथा जितनी energy आई होगी, वो सब अन्तथा किस फारम में चली जाएगे heat, क्योंकि ना तो energy बना सकते हो, नहीं नहीं डिस्ट्रॉय कर सकते हो किवल कर कह सकते हो ट्रांसफर कर सकते हो ट्रांसफार्म कर सकते हो बस एकोलोजिकल पिरामिड एकोलोजिकल पिरामिड में किवल तीन क्वेश्चन याद रखने है बस देखो एक होता है एनरजी पिरामिड एक होता है और एक होता है पायो मास पिरामिड अब ध्यान से सुने इस्तिती ये है कि एनर्जी पिरामिड हमेशा अपराइट होता है ये अपराइट भी होता है और इन्वर्टेड भी होता है और इसका भी यही हाल है ये अपराइट भी होता है और इन्वर्टेड भी क्वेश्चन देखो क्या याद रखना है क्वेश्चन सिर्फ याद रखना है कि नंबर का पिरामिड किसमें inverted होता है और bio mass का pyramid किसमें inverted होता है पस यही दो question याद रखना है तो किये inverted होता है किसका example याद रखना है single tree with small insect single tree और insect का अगर नंबर पिरामिट देखेंगे तो tree producer है उसका नंबर एक है और उसके खाने वाले जो insect है उनका नंबर ज्यादा तो यह ऐसा बनेगा ऐसा बन जाएगा यह inverted ऐसे यहाँ देखो इसका example हमको याद रखना है bio mass in इसका अगर इतना आपको याद है तो कोई question आपका गलत नहीं होगा सीब इतना याद रखना है क्या एनरजी का पिरामिड नंबर का पिरामिड और बायो मास का पिरामिड तीन होते हैं इसका हमेशा आप राइट होता है यह आप राइट और इन्वर्टेट देखेंगे और इसके रखने होता है इसके अलावा कुछ याद ना रखियें जो याद ना है वो सीधा पिरामिड जो सीधा याद ना है वो सीधा बस और हो याद कौन से रखने हैं तो किवल single tree ecosystem single tree with insect क्या है यह याद रखना है क्या होता है inverted किस मामले में number के और equity ecosystem में bioman इसके अलावा कोई भी pyramid आप से पूछ ले कोई भी pyramid आप से पूछ ले और समझ में ना आए तो क्या लगाओगे आप right लगाओगे बस और समझ में आ जाएगा तो दो याद आ जाएंगे कौन से single tree में number का और aquatic में bioman यह दोनों क्या होते हैं inverted बाकी सब के सब सीधे ज़्यादा याद रखो कि कुछ याद नहीं रहेगा बाकी देखो कितना लिखा इससे को मतलब नहीं है we must be familiar with the shape of pyramid base of pyramid हमेशा broad होता है यह narrow toward the apex one gets similar shape whatever you express the food या energy relationship between organism at the different traffic level relationship is expressed in term of number या biomass या energy base of each या अच्छी लाइन लिखी है किसी भी pyramid का जो base है वो हमेशा किसको represent करता है किसको first भले ही ये inverted बना हो बेटा यान लो ये भले ही inverted बना हो फिर भी ये क्या है first traffic level ये क्या है second और ये क्या है third भले ही आपको उपर चौना नजरा रहा है तो base हमेशा किसको represent करेगा first traffic level जबकि apex किसको represent करेगा tertiary या top level consumer तीन टाइब के ecological pyramid होते है number का biomass का और किसका energy देखो यहाँ यहाँ नंबर का ही दिया हुआ है किसी एक grass land ecosystem मतलब terrestrial ecosystem है producer का number देखो ज़्यादा है उससे कम primary consumer उससे कम secondary consumer उससे कम tertiary consumer पूछने को तो यह भी पूछ सकता है कि इस case में tertiary consumer का number कितना है तो यह तो याद ही कर सकते हुआ यह नहीं याद करो यह न याद करो यह न याद करो यह याद कर लो किसी एक grass land ecosystem में tertiary consumer की संक्या कितनी है तीन होती कितनी होगी पता नहीं जितना दिया उतना याद रखोगे ऐसे ही यह देखो पायो मास का पिरामिट दिया है यह producer है तो producer का पायो मास ज्यादा primary consumer का और कम secondary का और कम tertiary का और कम तो यह ऐसे ही तो बना है यह भी अप्राइड बना हुआ है यह देखो बस उल्टा दिया हुआ है inverted pyramid of biomass आफ इस कहां पर किसी एक्वेटिक सिस्टम में तो एक्वेटिक सिस्टम में क्या होती है यह producer उसका biomass कम है और यह primary consumer उनका बायो मास ज्यादा है इसका मतलब कम standing crop पर ज्यादा standing crop बन गई यह तो लिखा है small standing crop off किसका यह support करता है किसको large standing crop off कुछ ना समझ में आये तो यह line रट लोगी यह line ही exam में आएगी age सच यहाँ से उठाएगा the pyramid in which the pyramid in which इन विच के बाद यहाँ सुरू करेगा the pyramid in which small standing crop off phytoplankton support large number of large standing crop off phytoplankton sorry you plankton तो क्या answer दोगे तो तो तुरंद कहोगे यह inverted pyramid of bio mass ठीक है यह line exam में आने वाली है यह energy का दिया है जरा हम कुछ इतना बताओ इतने जूल energy है sunlight की और उससे यह producer के पास इतना कितने पर्सेंट है बस पर्सेंट बता दो तो भाईया गुड़े अगर 10 बते 100 करोगे तो कितने 0 हटेंगे तब तो क्यों एक 0 हटेगा कितने हटे हैं हटालो हमें कोई जल्दी थोड़े है अगर हम यहाँ चांने पर्सेंट कर दें तो कटेंगे हैं हए तो इतना बचेगा ह sih तो यह बन पर्सेंट है गोटल का मिन का चतनी इनरजी थी उसका क्यों फेसे पता चला थो पहले nossas तो प्रजों टर्सेंट कर दो और 50% का 10% कर दो भी निकलाएगा तिक अब आजाओ जितनी एनरजी किसके पास प्रोडियूसर के पास उसका 10% ये है उसका 10% ये है उसका 10% ये है तो याद रखना है ये 10% नहीं है ये कितना परसेंट है ये 1% है अनी कलकुलेशन आफ एनरजी कंटेंट नंबर बायो मास हैस तो इंकल्यूड आल आर्गेने मैट ट्राफिक लेविल नो जनरलाजेशन वी विल मेग ट्रू इफ वी टेक ओनली फ्यू इंडिविज्वल अगर हम कुछी इंडिविज्वल लेंगे तो सही बात नहीं आएग वो सेकेंडरी पर हो किसी चेन में टरसरी पर हो वन मस्ट रिमेंबर देट ट्राफिक लेबिल रिप्रेजंट दा फंक्शनल लेबिल नाट इस पसीज अशच एक अभी कुछ अंडरलाइन नहीं करना है एक गिवन इस पसीज में अकुपाई झीए more than one traffic label in a same ecosystem at the same time. For example, is sphero क्या है? is sphero primary consumer है जब ये क्या खाती है? लेकिन ये secondary consumer भी हो जाएगे जब ये क्या खाने लगेगे? तो बताओ sphero के पास 10% होगी कि उसका भी 10% होगी? बैया, जब ये primary consumer होगी तो सीधे 10% मिलेगा और अगर सेकेंडरी कंजुमर की तो उसका 10% मिलेगा तो यहीं तो समझाना चाहे रहा है कि आर्गेनिजम एक ही समय पर वो तो ट्राफिक लेबिल पर रोल अदा कर सकता है जैसे इस पैरो तो कभी उसको मिल गया सीड तो सीड खा लिया और थोड़ी देर तो सेकेंड ट्राफिक लेबिल पर थे और जब इंसेट खारे थे तो थार ट्राफिक लेबिल पर थे इन मोस्ट को सिस्टम सभी पिरामिड नंबर एनरजी एंड बायो मास यहां क्या लिखा बेटा और यहां क्या लिखा है मतलब हमेशा प्रोड्यूसर का क्या होगा ज्या निए बोरस पसके वले एक ही अपवाद है तो आल्सो एनरजी एट दा लोवर ट्राफिक लेपिल हमेशा क्या होगी ज्यादा दैन दा हाइएर देर आर दा exception to this generalization if you were to count the number of insect feeding on big tree एक बड़े से पेड़ पर बहुत सारे insect है तो यह तो उल्टा हो जाएगा ना करक what kind of pyramid you get अगर अगर इसी में क्या जोड़ दो बेटा यह बहुत बढ़ी हां क्वेश्चन है अगर इसी में small bird जोड़ दो तरह देखो मान लेते हैं कि यह एक single tree है को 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 झाल झाल झाल